और अब चर्चा वास्तु शास्तर की वास्तु शास्तर में आज हम बात करेंगे दक्षिल पस्चिम दिशा के बारे में दक्षिल पस्चिम दिशा को भारी सामान डखने के लिए सबसे उचित दिशा माना जाता है घर बनाते समय ध्यान रखना चाहिए कि वहां के दक्षिल पश्चिम हिस्से को सक्षे उंचा रखना चाहिए साथ ही इस दिशा की दिवारों को आधे दिशाओं की दिवारों से मोटा बनाया जाना चाहिए अगर आपके घर में सीड़ियां बनाया जानी है तो वो भी घर की इसी दिशा में बनवाई है आप चाहें तो इस दिशा में एक स्टोर रूम भी बनवा सकते हैं जिसे भारी सामान रखने के लिए उप्योग में लाना चाहिए इस दिशा को भारी सामान रखने के लिए चो उपयोग में लाना चाहिए इसके पीछे एक साइन्टिफिक फैक्ट है दर असल प्रत्वी जफ सूरी की परिक्रमा दक्षल दिशा में करती है तो प्रत्वी एक विशेश कोणी है इस थिति में होती है प्रत्वी अपने धूरी पर जुकी हुई है लेकिन इस दिशा में भार रखने से वो संतुलन में आ जाती है साथ ही इस दिशा में गर्वियों में ठंड़क जब की सर्दी के मौसर में गर्माहत रहती है जिसके चलते भारी सामान की उर्जा में भी संतुनल बना रहता है